हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। यदि आप टीचर बनना चाहते हैं और जॉब सर्च कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। सभी राज्यों की वैकेंसी यहाँ पर आप लोगों को बताई जाती है, समय पर सूचना दी जाती है। शिक्षक भर्ती के जितने भी विज्ञापन जारी होते हैं, चाहे वह सरकारी हो, PRIVATE हो या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की वैकेंसी जो कि वहीं पर फिल हो जाती हैं, वो भी आप लोगों को बताई जाती हैं, ताकि लास्ट डेट से पहले जो है आप लोग ज़रूर आवेदन करें। जहाँ पर कोई फीस नहीं लगती है तो आपको वहाँ पर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। कम से कम जो है छः सात तो फॉर्म आप भर के रखें। सितंबर अक्टूबर के माह में जो है वैकेंसी टीचर्स की बहुत निकाली जाती हैं, बड़े-बड़े स्कूलों से वैकेंसी आती हैं, सैलरी भी काफ़ी अच्छी दी जाती है। DPS में जो वैकेंसी आई है सात स्कूलों से, तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही जो है एज क्राइटेरिया और पे स्केल रहने वाला है। 7th Pay Commission के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी रहेगी, जैसा कि थंबनेल में आप देख रहे हैं। साथ में जो है gratuity, free transport, free education आपके दो चिल्ड्रंस के लिए, PF, D.A, ये भी आप लोगों को इसमें मिलने वाला है। बहुत सारे कैंडिडेट कहते हैं ये परमानेंट जॉब है या PRIVATE है, तो आपको बता दें कि DPS जो है वो PRIVATE स्कूल्स हैं। यहाँ पर आप जो है पाँच साल लगातार अगर काम करते हैं तो आपको यहाँ रेगुलर कर देते हैं, ठीक है। ये सब आपके वर्क पे डिपेंड करता है, आप जितना अच्छा जो है इनको काम देते हैं उसी तरीके से जो है आप लोगों को यहाँ पर रखा जाता है। NTT टीचर्स की अगर हम बात करें तो सात स्कूल है, तो इसमें थोड़ी कम ज़्यादा सैलरी, जैसे 48,000 के लगभग NTT टीचर्स की पहले कम थी लेकिन अब बढ़ गई है। PRT की 52,000, TGT की 53,250 के लगभग और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की 53,380। कई जो, अ, स्कूल्स हैं वहाँ तो मेंशन कर दी जाती है सैलरी, बट कुछ स्कूल्स जो होते हैं वो ये मांगते हैं कि जितना ज़्यादा आपका जो है एक्सपीरियंस है, एक साल का, दो साल का, उसके अकॉर्डिंग जो है वो सैलरी डिसाइड होती है। यहाँ पर जब हम बात करेंगे तो फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं और जिनको एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, Hindi medium, English medium pass candidate बिल्कुल अप्लाई कर पाएँगे। कोई टेट या ctet DPS में नहीं मांगा जाता है। बहुत ही जो है रेयर केस में ऐसा होता है कि जो है टेट या ctet मांग ले, बाकी जो है इन सातों स्कूलों में टेट या ctet की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। निःशुल्क आवेदन करना है, सभी विषयों की वैकेंसी है सभी पोस्ट में। दिल्ली पब्लिक स्कूल इंदिरापुरम गाजियाबाद से वैकेंसी है, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी कवर करेंगे Delhi public school Ruby Park Kolkata से है। आप अपना राज्य देख लें या फिर नज़दीकी राज्य है तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। DPS वाराणसी उत्तर प्रदेश से वैकेंसी है। DPS नासिक महाराष्ट्र से वैकेंसी है। एक ये vacancy Kamptee road Delhi public school की है। उसके बाद दिल्ली पब्लिक स्कूल हिंजवाड़ी की वैकेंसी है। नेक्स्ट जो है दिल्ली पब्लिक स्कूल दुर्गापुर से वैकेंसी है। तो ये सभी कवर करेंगे, आप बिल्कुल आराम से देखें।
इसमें कई स्कूलों में कोई एक्सपीरियंस नहीं मांग रहे हैं और किन्हीं स्कूलों में जो है बिल्कुल अनुभव मांगा जा रहा है। तो आप देख लें, अगर आप फ्रेशर हैं तो उनमें अप्लाई कर दें, अगर आपके पास अनुभव है तो आप उनमें अप्लाई कर दें, ठीक है। सैलरी काफ़ी अच्छी आपकी यहाँ रहने वाली है। कैसे अप्लाई करेंगे वो सारा प्रोसेस जानेंगे आराम से। जो है आप देखें, थोड़ा सा वीडियो बड़ा बन जाता है, लेकिन मेरा ये रहता है कि आप लोगों तक सूचना पूरी पहुँचे। कई कैंडिडेट को जो है लिंक नहीं मिलता है। आप जो वीडियो देख रहे हैं इसी वीडियो के नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन करें और उसमें नीचे देखा करें तो सभी के लिंक आप लोगों को मिल जाएंगे। अब कई स्कूलों में जो है सैलरी मेंशन कर दी जाती है बिल्कुल नोटिफिकेशन में, लेकिन कई जगह जो है सिर्फ ये लिख देते हैं कि जिनको जितना ज़्यादा अनुभव होगा उसके अकॉर्डिंग उनकी सैलरी रहेगी, ठीक है। लेकिन सैलरी जो है इनकी 7th पे कमीशन के अकॉर्डिंग ही आपको मिलने वाली है। तो आराम से देखें, फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। उन स्कूलों को आप देखें, वहाँ अपना सब्जेक्ट देखें। पीजीटी क्लास 11 12 को पढ़ाने के लिए अभी यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट दिखेंगे, English, mathematics, physics, chemistry, biology, economics, computer science, physical education, accountancy, business studies, geography, history, political science, psychology, sociology, Hindi, Sanskrit, Bengali, French, German, librarian, dance, music, instrumental music, guitar, piano, violin, tabla, art teacher, ठीक है। अब लगभग सभी सब्जेक्ट इसमें आ चुके हैं। क्वालिफिकेशन पोस्ट ग्रेजुएट के साथ में बीएड, इसमें बिल्कुल अच्छा खासा अनुभव, छः साल का जो है कम से कम अनुभव, और एज लिमिट जो है 45 से लेकर फिफ्टी फाइव, सॉरी, फिफ्टी ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। 45 से लेकर 50 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सैलरी बिल्कुल यहाँ पर एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो है रहने वाली है, ठीक है। अप्लाई करने के लिए इसके नीचे अप्लाई का ऑप्शन दिया हुआ है। अब चलिए, बिल्कुल टाइम आपका बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, फटाफट से जो है इनको कवर करते चलेंगे। उसके बाद इन्होंने पीजीटी में नहीं लिखा कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर है, लेकिन इन्होंने इसमें प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए लिख दिया है। क्वालिफिकेशन मॉन्टेसरी ट्रेंड, टीटीसी या डीएलएड आपने किया है, दो साल का जो है आपका अनुभव होना चाहिए, तीस से पैंतीस वर्ष इसमें उम्र है, और इसमें भी लगभग सभी सब्जेक्ट दिखेंगे, English, mathematics, physics, chemistry, biology, economics, computer science, physical education, accountancy, business studies, geography, history, political science, psychology, sociology, Hindi, Sanskrit, Bengali, French, German, librarian, dance, music और आर्ट टीचर, ठीक है। तो मैं आप लोगों के लिए जल्दी थोड़ा सा कर रही हूँ, लेकिन आप जो है आराम से पढ़िएगा, विज्ञापन पूरा देखिएगा, लिंक आप लोगों को दिया जाएगा। इसमें भी अप्लाई करने का नीचे ऑप्शन है। नेक्स्ट जो है assistant librarian, office assistant, science lab assistant, receptionist, admission counsellor, accountant की वैकेंसी है, ठीक है। इनके लिए जो है आप यहाँ पर जो है क्लिक करते चलें और अप्लाई करते चलें।
यहाँ पर जो है लास्ट डेट क्या लिखा है, तो लास्ट डेट आप ध्यान में रखें कि जो दुर्गापुर की वैकेंसी है उसकी लास्ट डेट जो है 31 अक्टूबर 2024 है। अप्लाई जो है आपको ऑनलाइन ही करना होगा, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दिया जाएगा, अप्लाई करने का ऑप्शन जो है आपको नज़र आ ही रहा है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट वैकेंसी देख लेते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी जो कि दिल्ली पब्लिक स्कूल हिंजवाड़ी की है और इसमें जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो होम पेज पर ही आपको ये नज़र आएगा, वी आर हायरिंग 2025-26 के लिए pre primary, PRT, TGT, wellness counsellor और अदर। ठीक है, तो इसमें पीआरटी, टीजीटी, प्री प्राइमरी इनकी वैकेंसी है, सभी विषयों की है, इसमें पीजीटी की वैकेंसी नहीं है। प्री प्राइमरी में ये कह रहे हैं कि ग्रेजुएट के साथ में डिप्लोमा या डिग्री आपका होना चाहिए अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन में। पीआरटी के लिए बीएड वाले अप्लाई करेंगे ग्रेजुएशन के साथ में, टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन के साथ में बीएड। ठीक है, टीजीटी के लिए यहाँ पर 3 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस मांगा गया है, पीआरटी और प्री प्राइमरी के लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। वेलनेस काउंसलर के लिए मास्टर साइकोलॉजी में और इसमें 2 साल का अनुभव। इसके अलावा भी जो है अदर में आप देखें यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसी हैं। ठीक है, पे स्केल जो है 7th पे कमीशन के अकॉर्डिंग ही रहेगा, ये सब आपको बता दिया है। PF, DA, contributory, leave, gratuity, free transport, सारी सुविधाएं आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो ये जो है फॉर्म आर अवेलेबल, आपको फॉर्म इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा स्कूल की। ये जो है एड्रेस है, ठीक है, इसमें 30 सितंबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। ध्यान दें, आप जो है इसमें केवल 30 सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन ही आप लोगों को आवेदन करना है तो आज ही कर दें अगर आप करना चाहते हैं, 30 सितंबर 2024। ठीक है, अभी आपके पास समय है, आप आराम से पढ़ लें और उसके बाद करें। इसको जो है आप कैसे अप्लाई करेंगे, इसको जो है क्रॉस कर देंगे और करियर सेक्शन पर जो है क्लिक कर लेंगे। ठीक है, एक आपको बता देती हूँ, करियर यहीं पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। ये आप देखें एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा आपको देखना पड़ता है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक कर दें, आपको ज़रूर यहाँ पर फॉर्म मिल जाएगा। अभी फॉर्म जो है आपको यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो पहले आपको सिलेक्ट ब्रांच, क्योंकि हिंजवाड़ा में वैकेंसी है, नागपुर लावा में वैकेंसी है, नासिक में वैकेंसी है, वाराणसी में वैकेंसी। अब आप इन चारों में जो है कहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं। वाराणसी तो उत्तर प्रदेश में है, नासिक महाराष्ट्र में है, ठीक है, हिंजवाड़ी और नागपुर लावा, तो इस पर जो है जैसे हिंजवाड़ी पर क्लिक कर लें। अभी जॉब लोकेशन जो है वो कहाँ रहेगी, तो हिंजवाड़ी, हिंजवाड़ी जो है कहाँ है, तो ये महाराष्ट्र में है। ठीक है, आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस में देख सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी देख लेते हैं। Next vacancy Delhi public school Kamptee road यहाँ की है, तो इस पर जो है आप आ, क्लिक करके इसे क्रॉस कर दें। यहाँ पर आपको करियर सेक्शन दिखेगा, थोड़ा सा नीचे देख लेते हैं, कहीं ना कहीं पर तो आपको दिखेगा अप्लाई करने का।
हाँ, यहाँ कॉन्टैक्ट अस में जो है आपको दिखेगा जॉब अपॉर्चुनिटी, ठीक है, इस पर क्लिक कर लेंगे और ये आपके सामने जो है फॉर्म आ जाएगा, ठीक है। तो ये वैकेंसी जो है वो नागपुर की है, ये फॉर्म आ जाएगा, अप्लाई कर देंगे। नेक्स्ट जो वैकेंसी दिल्ली पब्लिक स्कूल वाराणसी की है, ये पहले भी कवर की जा चुकी है, दोबारा से जो है आप देख लें, क्योंकि इसमें प्री प्राइमरी और पीआरटी के लिए कोई अनुभव नहीं मांग रहे हैं और टीजीटी की वैकेंसी, इसमें पीजीटी की भी वैकेंसी है जिसमें तीन साल का अनुभव मांगा जा रहा है, ठीक है। विषय तो आपको देख ही लिया, आप सभी विषयों की वैकेंसी है यहाँ पर। पे स्केल भी आप लोगों को बता दी है। वाराणसी कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। इसमें भी तीस सितंबर तक जो है आप आवेदन कर सकते हैं। Delhi public school Ruby Park Kolkata, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आते हैं करियर सेक्शन में आपको यहाँ पर पीजीटी क्लास इलेवन ट्वेल्थ के लिए, अब इसमें भी जो है आपको सभी विषय दिखेंगे। क्वालिफिकेशन जो है पोस्ट ग्रेजुएट के साथ में बीएड मांग रहे हैं, छः साल का अनुभव, पैंतालीस से पचास वर्ष इसमें उम्र है। अप्लाई करने का ऑप्शन तो इसमें भी सभी में दिया हुआ है, ठीक है, ये आप अच्छे से पढ़ लेंगे, देख लेंगे। लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। काफ़ी बड़ा वीडियो बन रहा है लेकिन information आप लोगों तक जो है पहुंच ही रही है। यहाँ पर जो है नीचे देखेंगे वेबसाइट का लिंक भी दिया हुआ है, इसमें इकतीस अक्टूबर 2024 तक जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है तो वो आपको बता दिया है। जो भी आप वैकेंसी देख रहे हैं उसी के नीचे अप्लाई करने का ऑप्शन है, ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। इंदिरापुरम की वैकेंसी है, DPS इंदिरापुरम, तो इसमें जो है यहाँ पर नीचे है करियर सेक्शन, ठीक है, इस पर क्लिक कर लेंगे तो ये जो है वैकेंसी का पूरा नोटिफिकेशन आ गया। इंदिरापुरम गाजियाबाद में है। इसमें पीआरटी जनरल की वैकेंसी है, क्लास नर्सरी से लेकर सेकंड क्लास तक। क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएशन की हो या पोस्ट ग्रेजुएशन की हो, फर्स्ट या सेकंड डिवीजन से, साथ में बीएड होना चाहिए। इसमें अनुभव जो है बिल्कुल मांग रहे हैं, तीन से चार साल का अनुभव, इनमें सभी में अनुभव मांग रहे हैं। पीआरटी कंप्यूटर टीचर की वैकेंसी है क्लास थर्ड से लेकर फिफ्थ तक के लिए, क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड, तीन से चार, चार साल का अनुभव, ठीक है। क्वालिफिकेशन सभी में, अनुभव जो है वो सभी में समान है। पीआरटी आर्ट की वैकेंसी है। नॉन टीचिंग में वीडियो एडिटर कम इलस्ट्रेट एक्सपर्ट की वैकेंसी है, इलस्ट्रेटर और अकाउंट्स असिस्टेंट की वैकेंसी है। इसमें ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपकी फर्स्ट या सेकंड डिवीजन से, तो इसमें तो कोई बी एड वी एड नहीं क्योंकि नॉन टीचिंग वैकेंसी है, ठीक है। एक्सपीरियंस इसमें तीन से चार साल का। इसमें जो है आपको क्या करना है, kindly mail your latest CV with photograph. अपना जो लेटेस्ट सीवी है फोटोग्राफ के साथ में वो आपको मेल करना है यहाँ पर, ठीक है, मेल करना है।
तो ये वैकेंसी रही। अब जो है क्वेश्चन आता है कि इसमें सिलेक्शन कैसे होगा, तो आप लोगों को ईमेल के द्वारा या फिर आपको व्हाट्सअप नंबर आप जो है उसमें एप्लीकेशन फॉर्म में लिखेंगे तो उसके द्वारा आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाएगा। कहीं पर तो रिटन एग्ज़ाम, इंटरव्यू ये सब होगा और कहीं पर जो है केवल इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन रहेगा। ठीक है, अब जैसे इसमें जो है केवल इंटरव्यू रहेगा, इसमें कोई रिटन एग्ज़ाम नहीं होगा। वाराणसी, नासिक और इसमें आप देखें, इसमें जो वैकेंसी थी यहाँ कहीं मैंने देखा था, हाँ ये देखिए डीपीएस जो दुर्गापुर की वैकेंसी, इसमें, इसमें इन्होंने साफ-साफ लिखा है the selection procedure will involve written test, interview and demo. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको फेस करनी होगी। तो आप जो है अप्लाई कर दें, फ्रेशर जहाँ पर कोई अनुभव नहीं मांगा गया है वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास अनुभव है वो वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है आप लोगों की काफ़ी अच्छी इसमें रहने वाली है। ये चांस रहता है आप लोगों का, बड़े स्कूलों में आप लोगों का अपॉइंटमेंट हो सकता है और जो भी कैंडिडेट जॉब के लिए परेशान रहते हैं बिल्कुल अप्लाई कर दें, कोई भी जो है इसमें फ़ीस भी नहीं लग रही है। चलिए और भी जो है वैकेंसी कवर की जाएगी सभी राज्यों की। आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर पहली बार चैनल से जुड़े हैं, और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को प्रेस ज़रूर करें। Thank you.